हेलो कीड्स आप सभी को हमारा चैनल पर स्वागत थे आज हम सीखेंगे अलफबेट क्या सीखेंगे बच्चों? आज हम सीखेंगे अलफबेट तो बच्चों चलो एक बार पढ़ लेते हैं A, B, C, D, E, F आज हम ब्लाक कालर से इस अलफबेट के उपर कलर करेंगे तो लेट्स स्टार्ट वीडियो पहले कौन सी अलफबेट आते हैं बच्चों? पहले A, कौन सी अलफबेट A और ये रखा हमारा A A के उपर अब हम ब्लाक कालर से कलर करेंगे तो बच्चो फहले कौन सी आल्फबेट? A A हो गया हमारा A के उपर ब्लाक कालर से कलर करना Done तो बच्चो ये कौन सी आल्फबेट था? ये था A और इसके उपर अब हम ब्लाक कालर से कलर कर दिया A के बाद कौन सी आल्फबेट बच्चो? A के बाद B तो चलो अब हम ब्लाक कालर से B के उपर कलर करते है ये कौन सी आलफाबेट है बच्चो ये है B कौन सी आलफाबेट B B के उपर ब्लाक कालर से कलर कर दिया तो बच्चो ये कौन सी कलर है ये है ब्लाक कालर और अब हम ब्लैक कलर से धीरे धीरे बी के उपर कलर करते जाएंगे ये हो गया हमारा बी बी के बाद कौन से आलफबेट बच्चो? बी के बाद सी कौन से आलफबेट सी तो चलो सी के उपर भी ब्लैक कलर से कलर करना शुरू करते हैं ये है सी कौन से alphabet बच्चो C C के उपर भी अब हम धीरे धीरे से black color से color कर रही है ये हो गया C के उपर हमारा black color से color करना C के बाद कौन से alphabet बच्चो C के बाद D तो चलो अब हम D के उपर भी black color से color करते हैं ये है हमारा D कौन से alphabet बच्चो D ये है हमारा D D के उपर भी अब हम धीरे धीरे से black color से color करते जाएंगे ये हो गया D के उपर black color से color करना D के बाद कौन से alphabet बच्चो D के बाद E तो चलो E के उपर black color से color करते हैं ये है E और इसके उपर आप हम black color से धीरे धीरे color करते हैंगे ये हो गया हमारा E तो बच्चो ये कौन से alphabet था ये था E और इसके उपर आप हम धीरे धीरे से black color से color कर दिया E के बाद कौन से alphabet बच्चो E के बाद F तो चलो E के उपर भी black color से color करते हैं ये कौन से alphabet बच्चो E अब हम E के उपर कौन से color से color कर रहे हैंगेर्स ये है black color हमारा E के उपर black color से color करना डान तो बच्चो आज हम क्या सीखा आज हम सीखा alphabet तो चलो फिर से एक बढ़ कर लेते हैं A, B, C, D, E, F Thanks for watching my videos Please like my videos and subscribe our channel